ये तीन टाइप के पेन्स हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, जो कि होते हैं ball pens, gel pens and roller ball pens. And इन तीनों ही कैटेगरी के प्रोडक्ट्स में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस होते हैं एंड ये अलग अलग सिचुएशन में आपको अलग अलग तरीके से हेल्प कर सकते हैं। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि ball, roller ball and gel pens में क्या डिफरेंस होते हैं एंड किस सिचुएशन में आपको कौन सा पेन यूज़ करना फायदेमंद रहेगा। साथ ही साथ हम आपको देंगे हमारे कुछ recommendations on gel ball and roller ball जो आप डेली लाइफ में यूज़ कर पाएंगे ऑन डिफरेंट ओकेशंस। इन तीनों ही कैटेगरी के पेन्स में एक सिमिलैरिटी होती है जो कि होती है इनके Writing Mechanism में। जब भी हम इनसे लिखते हैं तो इनके निब में एक बॉल होती है जो कि इस टाइप से लिखते वक्त रोल होती है एंड इंक को डिस्पेंस करती है। बस गाइज यहीं पे सिमिलैरिटी खत्म होती है एंड डिफरेंस स्टार्ट होते हैं। तो सबसे कॉमन रीजन जो इन सभी पेन्स में डिफरेंस क्रिएट करता है वो होता है इनका इंक फॉर्मुलेशन मेथड। इन तीनों ही पेन्स में काफी अलग अलग टाइप के इंक यूज होती हैं जो कि आपको अलग अलग केसेस में अलग अलग फीचर्स ऑफर करती हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बॉल पॉइंट पेन्स की। तो गाइस Ball Pens हमें कुछ ऐसे देखने को मिलते हैं। इनकी खास बात यह होती है कि ये काफ़ी चीप टू यूज पेन्स होते हैं, काफ़ी सस्ते आपको अवेलेबल हो जाते हैं। अब इन पेन्स के अंदर आपको देखने को मिलती है एक ऑयल बेस्ड विस्कस इंक। इसका क्या मतलब हुआ, इन पेन्स के अंदर आपको ऑयल बेस्ड ना थोड़ी गाढ़ी इंक देखने को मिलती है, जिसका फ़ायदा ये होता है कि आप इन पेन से ऑलमोस्ट किसी भी सरफेस पे लिख सकते हैं। आप ग्लॉसी पेपर पे भी लिख सकते हैं, आप एक नॉर्मल लो क्वालिटी पेपर पे भी ईजिली लिख पाएंगे। एंड क्योंकि ये ऑयल बेस्ड है तो ये स्मज भी काफ़ी कम होते हैं। एंड यही नहीं, इनका ऑयल बेस्ड होना इनकी वाटर प्रूफिंग में भी मदद करता है। तो इवन कई बार दो तीन रुपए का भी आप बॉल पेन खरीदते हैं तो वो आपको अच्छी खासी वाटर रेजिस्टेंस ऑफर कर देता है, जो कि इस रेंज में gel and roller ball offer नहीं कर पाते। बट इस बॉल पेन के ऑयल बेस्ड इंक के प्रोज यहीं खत्म होते हैं। अब क्योंकि ये ऑयल बेस्ड है तो ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी होती है, इसको लिखने में ना काफ़ी ज़्यादा प्रेशर आपको लगाना पड़ता है, जिससे आपकी फिंगर एंड हैंड में थोड़े टाइम के बाद पेन आने लगता है। एंड अगेन इनसे लिखने का experience as compare to gel and roller ball उतना स्मूथ नहीं होता है एंड काफ़ी बार ये स्क्रैची फील होते हैं। थर्ड पॉइंट इज अगेन काफ़ी सारे इंक में आपको एक अरोमा, एक स्मेल देखने को मिलती है जो comparatively gel and roller balls में आपको देखने को नहीं मिलती है। तो सवाल उठता है किसको बॉल पेन लेना चाहिए। तो अगर आप एक ऐसा पेन देख रहे हैं, आपको बहुत सारा लिखना है, आप रेसीट्स वगैरह के साथ काम करते हैं, आप चाहते हैं आपका पेन बुक पे भी चल जाए, रिसीट्स पे भी चल जाए, ग्लॉसी पेपर पे भी चल जाए, एंड आपका एक पर्टिकुलर बजट है, आप एक चीप प्राइसिंग में काम करना चाहते हैं, तो guys ball pen are the perfect alternatives. आपके पास काफी सारे Ball Pens अवेलेबल होते हैं एंड अच्छी बात यह है कि काफी चीप प्राइसिंग लगभग वन टू रुपीज से भी स्टार्ट हो जाते हैं। तो गाइस अब आते हैं नेक्स्ट कैटेगरी पे जो कि है Gel Pens. तो जैसे इनका नाम सजेस्ट करता है Gel Pens, इनकी जो इंक होती है ना उसमें पिगमेंट्स होते हैं जो कि एक वाटर बेस्ड जेल में सस्पेंडेड होते हैं। एंड इसका सबसे बड़ा फायदा हमको मिलता है इनकी स्मूथनेस में। जो Gel Pens होते हैं वो रेगुलर नोट टेकिंग के लिए मैं काफी पसंद करता हूँ क्योंकि ये काफी ज्यादा स्मूथ होते हैं एंड एक स्मूथ राइटिंग एक्सपीरियंस ऑफर करते हैं। इनका दूसरा एडवांटेज होता है ये काफी सारे कलर्स में आपको अवेलेबल हो जाते हैं, जिससे नोट्स को कलरफुल बनाने में बहुत मजा आता है एंड कलर कोडिंग में भी काफी ये हेल्पफुल हो जाते हैं। बट गाइस ये जो जेल बेस्ड इंक होती है ये स्मूथनेस तो देती है, बट यहीं पे बात अगर हम करें इसके ड्राई टाइम की तो काफी बार ये पेन स्मज कर जाते हैं क्योंकि ये ड्राई होने में थोड़ा ज्यादा टाइम लेते हैं। एंड अगर हम एक क्विक ड्राई पेन खरीदते हैं ना तो उसमें मैंने एक चीज नोटिस करी है कि वो जनरली वाटर प्रूफिंग ऑफर नहीं करते हैं। तो यहाँ पे जो बैलेंस होता है क्विक ड्राइंग और वाटर प्रूफिंग के बीच में, उसके बीच में बैलेंस बनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। साथ ही साथ इनमें वाटर बेस्ड इंक यूज होने की वजह से आपको जो पेपर क्वालिटी होती है वो बॉल पेन से थोड़ी सी बेटर लेनी होती है।
एंड इनको आप जो ग्लॉसी पेपर होते हैं, जैसा जो हमारी एनसाइक्लोपीडिया होती है या जो चमकने वाले पेपर होते हैं, उन पे हम इससे नहीं लिख सकते क्योंकि ये ड्राई होने में बहुत टाइम लेते हैं एंड अगर हम बुक को क्लोज कर देते हैं तो वो स्मजी हो जाती है। तो किसको लेना चाहिए Gel Pens? तो मैं स्टूडेंट्स को ये बहुत ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ। फर्स्ट क्योंकि ये बहुत स्मूथ होते हैं, आपके हैंड में फटीग नहीं आता, आप लंबे नोट्स इनसे ले सकते हैं। काफ़ी सारे कलर्स ऑप्शन में अवेलेबल होते हैं, इनका प्राइसिंग भी ठीक ठाक होता है एंड ओवरऑल ये स्मूथ एक्सपीरियंस ऑफर करते हैं। बट अगर आपको वाटर प्रूफिंग चाहिए एंड आपको एक क्विक ड्राई पेन चाहिए तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा अपना पेन सिलेक्शन देख के करना पड़ेगा। तो गाइस अब आते हैं हमारी लास्ट कैटेगरी पे, जो कि है रोलर Ball Pens की कैटेगरी। अब ये जो पेन्स होते हैं इनको काफ़ी लोग अक्सर बॉल पेन से कंफ्यूज कर देते हैं। रोलर बॉल एंड बॉल में मेन डिफरेंस है गाइस अगेन इनके इंक का। जैसे मैंने आपको बताया Ball Pens में आपको विस्कस इंक देखने को मिलेगी, वहीं रोलर बॉल्स में आपको देखने को मिलती है लिक्विड इंक। तो इनमें से आप मैक्सिमम पेन देखेंगे ना तो उनमें आपको कंस्ट्रक्शन कुछ इस टाइप का दिखता है, इसका बैरल ऐसा दिखेगा आपको एंड इसकी फीड ऐसी दिखती है। एंड इनके अंदर भरे होते हैं कुछ इस टाइप के इंक, जब आप इनको हिलाते हैं तो आप देख सकते हैं इनके बैरल में आपको इंक मूव होती है, आराम से दिखती है। एंड इसी इंक का फायदा ये होता है कि इन तीनों कैटेगरी ऑफ पेन्स में सबसे स्मूथ एक्सपीरियंस आपको रोलर बॉल्स ही ऑफर करेंगे एंड जो आपको प्रेशर लगाना पड़ता है ना हाथ से, वो बहुत ही ज़्यादा कम होता है। जिसका फ़ायदा ये होता है कि आप लॉन्ग राइटिंग सेशंस में अगर कोई पेन यूज़ कर रहे हैं, अगर आपको एग्जाम वगैरह में लिखना है तो आप इसे लंबे लंबे नोट्स ले सकते हैं एंड आपको फटीग बहुत ही कम फील होगा। बट अगेन क्योंकि इनमें लिक्विड इंक यूज़ होता है तो आपको जो पेपर क्वालिटी यहाँ पे यूज़ करनी पड़ती है वो थोड़ा सा अच्छा यूज़ करनी पड़ती है। मैं रिकमेंड करूँगा अगर आप रोलर बॉल यूज़ करते हैं तो एटलीस्ट सेवेंटी प्लस जीएसएम का पेपर यूज़ करें। अक्सर लोअर क्वालिटी जो पेपर होता है उसमें रोलर बॉल आप इस टाइप से देख सकते हैं कुछ ब्लीड करने लगते हैं, आपको इंक पीछे दिखने लगती है। अगला पॉइंट जो होता है वो होता है इनका ड्राइंग टाइम। अब क्योंकि ये लिक्विड इंक यूज़ करते हैं तो ये ड्राई होने में काफ़ी अच्छा खासा टाइम ले लेते हैं मैक्सिमम रोलर बॉल्स। एंड अगर आप इनको ग्लॉसी पेपर पे यूज़ करते हैं तो उस पर तो ड्राइंग टाइम और ज़्यादा बढ़ जाता है। बात करें वाटर प्रूफिंग की तो काफ़ी सारे अच्छे वो रोलर बॉल आपको फोर्टी फिफ्टी रुपीज़ में मिलते हैं। जैसे मेरी एक जो फेवरेट सीरीज़ है वो है पायलट की वी सीरीज़, वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी इंक देखने को मिलती है, काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस होता है। बट अगेन गाइज वो वाटर प्रूफिंग ऑफर नहीं करते हैं, तो वाटर प्रूफिंग एक चैलेंज होती है अराउंड फोर्टी फिफ्टी रुपीज़ में in roller balls. But again अगर आप अपना प्राइस थोड़ा सा इंक्रीज करते हैं अराउंड सिक्सटी सेवेंटी एटी रुपीज़ तक जाते हैं तो वहाँ पे हमारे पास यूनिबॉल की सीरीज़ आ जाती है, जहाँ पे आपको वाटर प्रूफिंग तो देखने को मिलती ही है एंड उसकी जो इंक होती है वो पिगमेंटेड इंक यूज़ होती है, तो वो आर्काइवल डॉक्यूमेंट्स के लिए भी यूजफुल रहती है, वो लंबे टाइम तक आपके डॉक्यूमेंट्स पर रहती है एंड फीड वगैरह नहीं होती है। तो ये सारे फीचर्स आपको रोलर Ball Pens में ईजिली देखने को मिल जाते हैं। बट अगेन गाइस तीनों ही कैटेगरी ऑफ पेन्स में अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो रोलर बॉल सबसे ज़्यादा कॉस्टली जाते हैं रिलेटिवली। तो किसको लेना चाहिए रोलर Ball Pens? अगर आपको बहुत लंबे राइटिंग सेशंस करने पड़ते हैं, आप बहुत ज़्यादा लिखते हैं, आपके हैंड में फटीग बहुत ज़्यादा होता है, तो guys roller ball are a perfect choice, बहुत स्मूथ चलते हैं। And on the other hand अगर आपको ऐसे पेन चाहिए जो आर्काइवल क्वालिटी के हों, जो लंबे टाइम तक आपके पेजेस पे टिके रहें, जैसे कि आपको रजिस्ट्री डॉक्यूमेंट्स वगैरह साइन करने हैं, then also guys roller balls make a good option. And इस आपको अगर ये वीडियो हमेशा की तरह हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। एंड अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट कर रहे हैं तो ऐसे काफी सारे हेल्पफुल वीडियोस हैं जो आपकी प्रोडक्टिविटी मैनीफोल्ड इंक्रीज करेंगे।
तो Student Yard पे क्लिक करके चैनल को जरूर चेकआउट करें। तो गाइस हमने तीनों ही पेन्स की कैटेगरी को काफ़ी डिटेल में आपको समझाया है एंड I personally hope कि आपको ये अपने नेक्स्ट बाइंग डिसीजन में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है कि किस सिनेरियो में आपको कौन सा पेन यूज़ करना चाहिए। अब मैं आपको मेरी कुछ रिकमेंडेशन दे देता हूँ जो मुझे पर्सनली पसंद है in ball gel and roller balls. तो गाइस वैसे तो हमने इन पर डेडिकेटेड वीडियो बना रखे हैं, ऊपर आई बटन पे भी मैं इनको डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी जहां हमने best roller ball gel and ball के काफ़ी सारे ऑप्शन बता रखे हैं। बट इस वीडियो की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे जो सबसे अच्छे Ball Pens मुझे लगते हैं वो है यूनिबॉल की तरफ से आने वाली जेट स्ट्रीम सीरीज। तो ये सीरीज कुछ ऐसी आपको देखने को मिलती है, इसमें ना हाइब्रिड इंक यूज होती है। हाइब्रिड का मतलब क्या होता है, जैसे Ball Pens मैंने बताया था विस्कस इंक यूज करते हैं, यहाँ पे जो इंक होती है इतनी ज़्यादा विस्कस नहीं होती, तो रिलेटिवली ना आपको ये एक स्मूथर एक्सपीरियंस देते हैं as compare to ball pens. But again इनका प्राइसिंग जो होता है वो अराउंड फोर्टी रुपीज़ होता है, तो थोड़े ज़्यादा कॉस्टली हो जाते हैं। तो आप जा सकते हैं for budget options like Cello का एस्प्रो, लिंक का पेंटोनिक, सेलो की तरफ से आने वाला बटरफ्लो एंड ग्रिपर। I know काफ़ी सारे और ऑप्शंस हैं, तो मैं रिकमेंड करूंगा प्लीज़ ये वाला वीडियो जरूर देखें जिससे आपको आइडिया लग जाए बेस्ट Ball Pens कौन से हैं। अब बात करें अगर Gel Pens की, तो यहाँ पे जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आते हैं Gel Pens वो है पेंटेल की तरफ से आने वाला एनल जेल एंड यूनिबॉल की तरफ से आने वाली सिग्नो सीरीज। इनको मैं इसलिए रिकमेंड करता हूँ क्योंकि ये आपको मिल जाते हैं काफ़ी इस टाइप के बड़े से पैक में। तो यहाँ पे पेंटेल में भी आपको काफ़ी कलर्स देखने को मिलते हैं, थर्टी रुपीज़ पर पीस में पेन पड़ता है एंड ये काफ़ी क्विक ड्राइंग होते हैं। वहीं पे जो यूनिबॉल होती है ये इतनी क्विक ड्राइंग नहीं होती, बट यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी ग्रेड की वाटर प्रूफिंग देखने को मिल जाती है। तो अगर आपको क्विक ड्राई पेन चाहिए तो आप इसके साथ जा सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा वाटर प्रूफिंग चाहिए तो you can go with Uniball Signo series. इसके अलावा मुझे जो पेन पसंद है वो है यूनिबॉल सिग्नो 207, इसका एक 307 एडिशन भी आता है। Then हमारे पास आता है पायलट का जी थ्री, ये थोड़ा सा कॉस्टली है बट रिसेंटली मैं इसको बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ, नाइन्टी रुपीज़ का पेन पड़ता है। एंड अगर आपको बजट प्राइसिंग में जाना है तो गाइस रेनॉल्ड की तरफ से आने वाला ये जो रेसर जेल है काफ़ी अच्छा ये ऑप्शन होता है। एंड ये ज़ोरीटो की तरफ से भी हमारे पास यहाँ पे काफ़ी अच्छे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। बात करें अगर रोलर बॉल्स की तो गाइस रोलर बॉल में काफ़ी सारी सीरीज अवेलेबल है, बट यहाँ पे मैं स्पेसिफिकली आपको बता देता हूँ, अगर आपको चाहिए आर्काइवल इंक, आप ऐसे डॉक्यूमेंट वगैरह साइन करते हैं लंबे टाइम तक चले एंड इंक उसकी फीड वगैरह ना हो, तो guys you can go with the Uniball Vision Elite. ये काफ़ी अच्छा पेन है फॉर ऑफिस यूज। एंड अगर आप एक स्टूडेंट है एंड उसी टाइप की इंक क्वालिटी चाहते हैं तो आप जा सकते हैं यूनिबॉल की 215 एंड 217 रिफिलेबल सीरीज के साथ। ये भी काफ़ी अच्छी आपको ink quality and smoothness offer करते हैं। वहीं पे अगर आपको चाहिए एक ऐसा पेन जो कि काफ़ी ज़्यादा डार्क हो and you can compromise on water proofing, तो यहाँ पे जो पायलट की we series है ये काफ़ी अच्छी सीरीज है, इसमें आपको काफ़ी सारे पेन्स देखने को मिल जाते हैं। इसकी एंटायर सीरीज पे हमने रिव्यू बना रखा है, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। And if you need a balance between waterproofing and good ink quality, तो यहाँ पे हमारे पास दो तीन ऑप्शंस आते हैं फ्रॉम रोडिटो एंड रेनॉल्ड्स। तो रोडिटो का आप नेक्स्ट्रॉन ले सकते हैं या फिर आप जा सकते हैं रेनॉल्ड्स के ट्राइमेक्स के साथ। तो गाइस ये था हमारा review on best gel ball and roller balls. तो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है कि आपको कौन सी कैटेगरी ऑफ पेन सबसे ज़्यादा पसंद है एंड आप किस कैटेगरी में कौन सा पेन सबसे ज़्यादा यूज़ करना पसंद करते हैं। तो मैं सभी कमेंट्स को पढ़ूंगा, I will analyse them and then guys I will try to make a detail comparison on the pens which you suggested in the comment section. साथ ही साथ गाइस मुझे चाहिए अब आपसे कुछ यूनिक आइडियाज जिस पे हम वीडियोस बना सकते हैं एंड वो आइडियाज ऐसे होना चाहिए कि एक मेजोरिटी जो स्टूडेंट कम्युनिटी है उसको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करे। तो कमेंट सेक्शन में अपना आइडिया एंड अपना बेस्ट पेन लिखना ना भूलें। मैं मिलने वाला हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ये दो वीडियोस आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे on best gel and roller ball pens, उनको आप चेकआउट कर सकते हैं। तो I will see you in the next one guys, take care, bye bye.